आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि पुण्य का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले पुण्य का अर्थ समझते हैं। पुण्य का अर्थ होता है शुभ कर्म या पावन। तो पुण्य का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा पाप, और पाप का अर्थ होता है बुराई या अधर्म। तो आइए अब हम पाप और पुण्य को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि पुण्य कर्मों से आत्मा शुद्ध होती है, या फिर आप कह सकते हैं कि पुण्य का फल हमेशा अच्छा होता है, या फिर आप कह सकते हैं कि हमें पाप करने से बचना चाहिए, या फिर आप कह सकते हैं कि पाप का फल हमेशा बुरा होता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।